Good morning. Exam pattern for sociology हम आपके थर्टीथ मार्च को पेपर है सोशलॉजी का। होपफुली आप लोगों की पढ़ाई अच्छी हो रही होगी, काफ़ी कुछ हो गई होगी। हम देखते हैं कि किस तरह से आपका पेपर आने वाला है और किस सब्जेक्ट सॉरी किस चैप्टर को कितना वेटेज है, किस चैप्टर में से कितने मार्क्स के और कैसे क्वेश्चंस आने वाले हैं, सभी चीज़ें हम इस वीडियो में डिटेल से देखेंगे। तो चलते हैं चैप्टर्स की तरफ। यूनिट वन है हमारा इंट्रोडक्शन टू इंडियन सोसाइटी, यानी हिंदुस्तानी समाज का तारुफ। इस चैप्टर से आपके ट्वेल्व मार्क्स के क्वेश्चन विदाउट ऑप्शन आएंगे, यानी कंपलसरीली आपको ये क्वेश्चंस ट्वेल्व मार्क्स के क्वेश्चन आपको सॉल्व करने ही करने हैं और ऑप्शंस के साथ में नाइनटीन मार्क्स के क्वेश्चंस हैं। फिर सेकेंड यूनिट हमारा सेगमेंट्स ऑफ इंडियन सोसाइटी, हिंदुस्तानी समाज के हिस्से या हिंदुस्तानी समाज की दर्जाबंदी। ये थर्टीन मार्क्स का विदाउट ऑप्शन है, कंपलसरी आपको थर्टीन मार्क्स का करना है और ऑप्शन के साथ भी एटीन मार्क्स का है। देखिए सबसे ज़्यादा वेटेज इसी यूनिट को और यूनिट सिक्स को है, सोशल प्रॉब्लम्स इन इंडिया, हिंदुस्तान में समाजी मसाइल। ये दो यूनिट दोनों यूनिट को सबसे ज़्यादा वेटेज है थर्टीन थर्टीन मार्क्स का और बाकी सारे ही यूनिट को इक्वल वेटेज है ट्वेल्व ट्वेल्व मार्क्स का। तो वैसे एक ही मार्क का डिफरेंस है, तो आप ये भी समझ सकते हैं, ये भी कह सकते हैं कि सारे ही यूनिट इक्वल इम्पोर्टेंस के हैं और सभी यूनिट को आपको उतना ही वेटेज देना है और उतने ही इम्पोर्टेंटली उसको पढ़ना है। जो सेवेंथ क्वेश्चन होगा आपका वो एक अनसीन पैसेज पैराग्राफ होगा अनसीन, उसमें से दो क्वेश्चन होंगे, three marks for each, six marks का ये पैसेज होगा। तो ये तो समझना आपके बोनस मार्क हैं, इसके लिए आपको कुछ पढ़ने की ज़रूरत नहीं, कुछ याद करने की ज़रूरत नहीं। बहुत ही इजी पैराग्राफ में से देख के आपको दो सवालों के जवाब लिखने होंगे। थोड़ा सा डिटेल में आप सवालों के जवाब लिखेंगे क्योंकि वो थ्री मार्क्स का है। थर्ड यूनिट जो है हमारा diversity and unity in Indian society, यानी कि भारतीय समाज में इख्तिलाफ़ और इत्तेहाद। ये भी ट्वेल्व मार्क्स का ऑप्शन के बग़ैर और ऑप्शन के साथ ये फिफ्टीन मार्क्स का। Process of social change in India सबसे ज़्यादा ऑप्शन ये यूनिट से है और इंट्रोडक्शन टू इंडियन सोसाइटी यानी हिंदुस्तानी समाज का तारुफ और समा <clears throat> हिंदुस्तान में समाजी तब्दीली का अमल, ये दो यूनिट में और साथ ही सोशल प्रॉब्लम्स इन इंडिया ये यूनिट को तो आप काफ़ी ही अच्छे से पढ़िए क्योंकि इसको वेटेज भी ज़्यादा है और ऑप्शन के साथ में भी क्वेश्चन इसमें से ही सबसे ज़्यादा आ रहे हैं। ट्वेंटी टू मार्क्स के क्वेश्चन इसमें से आने वाले ऑप्शन के साथ में। तो अगर दूसरे कोई चैप्टर में थोड़ा बहुत कम ज़्यादा भी हुआ तो यहाँ पर आप कवर कर सकते हैं।
तो बहरहाल जो process of social change in India है, यानी कि भारत में समाजी तब्दीली का अमल, ये ट्वेल्व मार्क्स का कंपलसरी आएगा इसमें से और नाइनटीन मार्क्स का ऑप्शन के साथ। फिफ्थ जो यूनिट है हमारा सोशल मूवमेंट्स इन इंडिया, भारत में समाजी तहरीकें, ये ट्वेल्व मार्क्स का ऑप्शन के बग़ैर यानी कंपलसरी आपको करना है और फिफ्टीन मार्क्स का ऑप्शन के साथ में। सोशल प्रॉब्लम्स इन इंडिया मैंने पहले भी बताया कि इसको ज़्यादा वेटेज है, थर्टीन मार्क्स विदाउट ऑप्शन और twenty two marks with option. ये काफ़ी अच्छा इन्होंने दिया है कि सारे ही यूनिट को इक्वल इम्पोर्टेंस दिया है, इसमें किसी भी तरह के कंफ्यूजन की कोई गुंजाइश नहीं है। आप सारे यूनिट को इक्वली पढ़ाई, इक्वली इम्पोर्टेंस दीजिए और इक्वली इसकी पढ़ाई कीजिए, इंशाल्लाह आपका पेपर बहुत अच्छा होगा। अब हम देखेंगे कि ए, कितना वेटेज है, मतलब नॉलेज बेस्ड क्वेश्चन कितने होंगे, अंडरस्टैंडिंग बेस्ड क्वेश्चन कितने होंगे। क्या नॉलेज बेस्ड क्वेश्चन ऑब्वियसली वो आपको जैसे कि वैसे रट के जाना है, जो हम आम लैंग्वेज में बोलते हैं कि आपको उसको रट के जाना है, वो आपको एग्जैक्टली एज इट इज़ याद होने ही चाहिए, तभी आप वो पेपर वो क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हो। जो अंडरस्टैंडिंग है वो थोड़ा बहुत थोड़ा बहुत मतलब नॉलेज भी आपको होना ही चाहिए, रटा हुआ भी आपको होना ही चाहिए, साथ ही आपको उसको समझना भी आना चाहिए, तभी आप वो क्वेश्चंस कर सकते हो। जैसे अंडरस्टैंडिंग में नॉलेज बेस्ड में क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव डेफिनेटली ऑब्जेक्टिव रहेंगे, लेकिन अंडरस्टैंडिंग वाले पोर्शन में भी ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस आते हैं। ये वो क्वेश्चंस होते हैं जो गलत जोड़ी को दुरुस्त करके लिखिए या सही पहचानिए, इस तरह से जो क्वेश्चंस होते हैं वो ये होते हैं कि एक तो आपकी नॉलेज भी और आपकी अंडरस्टैंडिंग भी दोनों को इसमें टेस्ट किया जाता है। तो अभी हम देखेंगे किस तरह से कितने मार्क्स के कौन से क्वेश्चंस आने वाले हैं। क्वेश्चन वन ऑब्जेक्टिव टाइप का आपका होगा, टेन मार्क्स का, उसमें से नॉलेज बेस और टेन मार्क्स का अंडरस्टैंडिंग। पहला वाला आपका question fill in the blanks का क्वेश्चन है और दूसरा वाला गलत जोड़ी को दुरुस्त करके लिखिए। तीसरा वाला जो अंडरलाइन वर्ड्स है उसको करेक्ट करके लिखिए। तो ये अंडरस्टैंडिंग बेस्ड ही है कि वो जो अंडरलाइन वर्ड है, एक तो आपको पता होना चाहिए कि ये गलत है और उसे ये क्या सही है, और ये तभी आपको हो सकता है तब आप जबकि आपकी अंडरस्टैंडिंग हो तभी आप उसको समझ सकते हैं कि ये किस तरह से गलत है। और फोर्थ वाला एक बॉक्स में आपको कुछ ऑप्शंस दिए होंगे और उसमें से आपको क्वेश्चंस, उसमें से आपको अप्रोप्रिएट ऑप्शन सही मुतबादिल चुन, चुन के लिखना होगा। तो इस तरह से ऑब्जेक्टिव्स जो हमारे ट्वेंटी मार्क्स के आने वाले हैं ये पेपर में, ये भी बहुत अच्छा है कि आपको मेहनत कम है और मार्क्स ज़्यादा है, क्योंकि ऑब्जेक्टिव ही आपके ट्वेंटी मार्क्स के आ रहे हैं। अगर आप वो अच्छे से याद करते हैं तो आप अच्छे से स्कोर कर सकते हैं, जिसमें से टेन मार्क्स के नॉलेज बेस्ड ऑब्जेक्टिव और टेन मार्क्स के अंडरस्टैंडिंग बेस्ड ऑब्जेक्टिव। उसके बाद में शॉर्ट नोट्स है ट्वेल्व मार्क्स का, जो आपका क्वेश्चन वन के फोर पार्ट्स रहेंगे, A B C D. A वाले में फिल इन द ब्लैंक्स यानी खाली जगह जो बी है उस सेकेंड वाला उसका बी बे जो पार्ट है उसमें <coughs> गलत जोड़ी को दुरुस्त करके आपको लिखना रहेगा। चार पेयर्स रहेंगे, चार में से कोई एक पेयर गलत होगा, तीन सही होंगे, तो वो जो एक पेयर गलत है आपको वो पहचानना होगा और फिर चारों पेयर आपको फिर से लिखने होंगे, उसमें से जो गलत पेयर है उसको सही के साथ में उसको सही करके लिखना होगा। और जो थर्ड वाला होगा सी, उसका उसमें अंडरलाइन वर्ड हो गए और वो गलत होंगे, आपको वो अंडरलाइन वर्ड को सही करके लिखना होगा। इसमें ये बात का ध्यान रखना है कि जो अंडर वाला है आपको सिर्फ उसे ही फोकस करना है, आप आजू बाजू में नहीं देखेंगे, दूसरे वर्ड्स को या पूरे सेंटेंस को आप नहीं को चेंज करने की कोशिश नहीं करेंगे, आप सिर्फ जो वर्ड आपका अंडरलाइन है आप उसे ही चेंज करेंगे। और फिर फोर्थ वाला एक बॉक्स में आपको कुछ ऑप्शंस दिए होंगे और उसके नीचे कंसेप्ट्स होंगे, उसका जो वर्ड है वो पूरे कंसेप्ट के लिए जो वर्ड यूज़ हुआ है वो आपको लिखना होगा। उसके बाद में जो हमारा सेकेंड, ये क्वेश्चन वन के फोर क्वेश्चन हो गए A B C D. Second question होगा आपका शॉर्ट नोट्स। शॉर्ट नोट्स आपके फोर क्वेश्चंस आएंगे, three three mark, sorry three questions आएंगे, फोर मार्क्स फॉर ईच। उसके बाद में डिफरेंसेस, जो थर्ड क्वेश्चन होगा डिफरेंस लिखिए, तो ये ट्वेंटी मार्क्स का ये होगा, अंडरस्टैंडिंग बेस्ड ये होगा। इसमें से और फिर थर्ड वाला सॉरी फोर्थ क्वेश्चन आपका होगा कंसेप्ट का। कंसेप्ट में थ्री कंसेप्ट हो गए जिसके बारे में आपको लिखना होगा, four marks for each three concept के लिए। उसके बाद में क्वेश्चन नंबर फाइव मैप होगा जो कि फोर मार्क्स के लिए मैप होगा। क्वेश्चन नंबर फाइव में दो क्वेश्चन होंगे, ए और बी। ए में मैप होगा और बी में मैप मतलब जो वेब डायग्राम होती है, मैप यानी आपको कोई ऐसा इंडिया का मैप या कोई पर्टिकुलर एरिया का मैप फिल नहीं करना होगा, बल्कि जो वेब डायग्राम है वो आपको कंप्लीट करना होगा। जो खाका मुकम्मल कीजिए सवाल आता है कि बीच में एक ऑप्शन उसमें दिया होगा, एक या दो ऑप्शन दिए होंगे, जनरली एक ही दिया जाता है और बाकी के चार आपको उसमें लिखने होते हैं, वो फोर मार्क्स उस पर होते हैं, यानी वन फॉर ईच। फिर उसी का बी है ट्रू फॉल्स। ट्रू फॉल्स में इम्पोर्टेंट ये है, देखिए ये ट्रू फॉल्स के चार क्वेश्चन आते हैं बारह नंबर के लिए, तो सॉरी तीन क्वेश्चन आते हैं बारह नंबर के लिए, फोर मार्क्स फॉर ईच। इसमें ये इम्पोर्टेंट होता है कि जो सेंटेंस, जो स्टेटमेंट आपका गलत होता है आपको उसको सही करके लिखना होता है, और जो स्टेटमेंट आपका सही है आपको उसकी वजह बताना होता है कि ये क्यों सही है, इसलिए इसको इतना वेटेज होता है कि फोर फोर मार्क्स इसके लिए मिलते हैं हमको। अदरवाइज़ ट्रू फॉल्स के लिए किसी भी पेपर में ट्रू फॉल्स के लिए वन वन मार्क ही होता है, लेकिन इसमें मार्क इसलिए ज़्यादा है क्योंकि ये आपको उसके रीज़न के साथ में बताना है कि ये क्यों गलत है या ये क्यों सही है।
फिर question number six passage, passage में आपके दो क्वेश्चन रहेंगे, थ्री मार्क्स फॉर ईच, और सिक्स मार्क्स का ये पैसेज होगा। और क्वेश्चन नंबर सिक्स का बी पर्सनल रिस्पॉन्स, इसमें आपको अपने ख्याल का इजहार करना है, आपकी क्या राय है इस पर्टिकुलर स्टेटमेंट के बारे में। तो ये भी दो क्वेश्चन होंगे, four four marks for each, तो ये एट मार्क्स का पर्सनल रिस्पॉन्स होगा। Question number seven long answer, long answer में आपको दो आंसर लिखने होंगे, ten ten marks for each. ये जो सारे हैं मतलब लॉन्ग आंसर आपको कोई एक करना होगा, लेकिन कोई दो, दो रहेंगे उसमें से कोई एक करना होगा। ये जो मार्किंग स्कीम है यहाँ पर ये ऑप्शंस के साथ में है, विदाउट ऑप्शन थोड़ा सा चेंजेस है, वो भी हम देख लेंगे। तो वो देखते हैं हम अभी फिर से कि किस यूनिट में से कौन से क्वेश्चन आने वाले और कितने मार्क्स के आने वाले। पहला यूनिट हमने देखे कि ऑप्शन के साथ में नाइनटीन मार्क्स है और विदाउट ऑप्शन आपका ट्वेल्व मार्क्स है। तो इसमें से फर्स्ट यूनिट में से ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आने वाले हैं, तीन ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आने वाले हैं, शॉर्ट नोट्स एक आने वाला है, डिफरेंस लिखिए एक आने वाला है, और कंसेप्ट के क्लैरिफिकेशन दीजिए, कंसेप्ट के बारे में बताइए, डिस्क्राइब द कंसेप्ट, ये तसव्वुर की वजाहत कीजिए, नज़रिए की वजाहत कीजिए, ये एक फोर मार्क का एक क्वेश्चन आने वाला है। साथ ही पर्सनल रिस्पॉन्स का एक क्वेश्चन फोर मार्क का इसमें से आने वाला है। ये सारे ऑप्शंस के साथ में है। देखिए ये जो ब्रैकेट में वो दिया हुआ है थ्री वन वन पहले इसमें, तो ये सारे क्वेश्चंस कितने आने वाले वो दिए हुए हैं, और जो बाहर दिए हुए वो मार्क्स कितने मार्क्स का वो क्वेश्चन होने वाला है वो दिया हुआ है। सेकेंड यूनिट में ऑब्जेक्टिव आपके फोर मार्क्स के आएंगे, फोर क्वेश्चन फोर मार्क्स के आएंगे। इस सेकेंड यूनिट में से आपके शॉर्ट नोट्स नहीं आएंगे। ये इम्पॉर्टेंट है कि आपके जो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस हैं, यानी जो स्टार्टिंग के ट्वेंटी मार्क्स के क्वेश्चंस हैं, वो उसके लिए आपको सारे ही छः यूनिट कवर करने हैं। सारे छः यूनिट में से ये क्वेश्चंस आने वाले हैं। यूनिट सेकेंड और यूनिट फोर सिक्स में से फोर फोर मार्क्स के और बाकी सभी यूनिट में से थ्री थ्री मार्क्स के। तो सेकेंड यूनिट में ऑब्जेक्टिव आने वाला है फोर मार्क्स का और डिफरेंस लिखिए एक ही आने वाला है फोर मार्क्स का। यूनिट फिफ्थ छोड़ के बाकी सारे यूनिट में से unit one, unit two, unit three और यूनिट सिक्स, ये चारों, ये पांचों यूनिट में से एक एक डिफरेंस लिखने के लिए आपको आने वाला है। यूनिट थर्ड में ऑब्जेक्टिव थ्री मार्क्स के लिए थ्री क्वेश्चंस आने वाले हैं, डिफरेंस लिखिए फोर मार्क्स का वन आने वाला है, और कंसेप्ट या तसव्वुर की वजाहत कीजिए, नज़रिए की वजाहत कीजिए, फोर मार्क्स का एक आने वाला है। साथ ही ट्रू फॉल्स, ट्रू फॉल्स आप मैंने अभी बताया कि आपको उसके रीज़न के साथ बताना है कि ये अगर ट्रू है तो क्यों ट्रू है, फॉल्स है तो क्यों फॉल्स है। ये आपको यूनिट थ्री, यूनिट फोर और यूनिट फाइव में से आने वाला है। यूनिट वन और टू में से ट्रू फॉल्स यूनिट और यूनिट सिक्स में से ट्रू फॉल्स आपके नहीं आएंगे।
बिल्कुल इसी तरह से यूनिट टू और यूनिट सिक्स में से आपके शॉर्ट नोट्स नहीं आएंगे। फिर यूनिट फोर है, यूनिट फोर में से सबसे ज़्यादा क्वेश्चंस आने वाले हैं। यूनिट फोर में से ऑब्जेक्टिव आने वाले थ्री मार्क्स के, यूनिट फोर में से शॉर्ट नोट्स भी आने वाले हैं और यूनिट फोर में से फ़र्क लिखिए एक आएगा, डिफरेंस लिखिए एक आएगा, एक कंसेप्ट का क्वेश्चन एक आएगा। वेब डायग्राम या खाका मुकम्मल कीजिए, मैप का क्वेश्चन सिर्फ यूनिट फाइव में से आने वाला है, दूसरे किसी भी यूनिट में से ये क्वेश्चन नहीं आएगा। और यूनिट फोर में से साथ ही ट्रू फॉल्स का भी क्वेश्चन आएगा। फिर से यूनिट फाइव, यूनिट फाइव में ऑब्जेक्टिव थ्री मार्क्स के लिए, शॉर्ट नोट्स एक क्वेश्चन फोर मार्क्स के लिए, डिफरेंस लिख लिए और कंसेप्ट की वजाहत कीजिए, कंसेप्ट को डिस्क्राइब कीजिए, ये यूनिट फाइव में से आपका नहीं आएगा। क्वेश्चन फाइव जो वेब डायग्राम है ये यूनिट फाइव में से ही आएगा, दूसरा और कहीं से ये नहीं आएगा। यूनिट फाइव में से ही वेब डायग्राम आएगा, एक ही आएगा, वो आपको करना होगा, उसमें कोई ऑप्शन भी नहीं होगा। और ट्रू फॉल्स का एक क्वेश्चन यूनिट फाइव में से आएगा। मैंने आपको बताया कि ट्रू फॉल्स के तीन क्वेश्चन होंगे, जो एक unit three, unit four, unit five, तीनों में से एक एक क्वेश्चन आएगा। फिर यूनिट सिक्स, यूनिट सिक्स में ऑब्जेक्टिव आपके फोर मार्क्स के हो गए, जो स्टार्टिंग के ट्वेंटी क्वेश्चन है उसमें से फोर मार्क्स के यूनिट सिक्स को जाएगा। और शॉर्ट नोट्स यूनिट सिक्स में से नहीं आने वाला है। क्वेश्चन थ्री जो डिफरेंस लिखिए, फ़र्क लिखिए, ये यूनिट सिक्स में से आने वाला है। और फिर यूनिट सिक्स में से पर्सनल रिस्पॉन्स आने वाला है। और लॉन्ग आंसर क्वेश्चन ये यूनिट सिक्स में से आने वाला है। देखिए लॉन्ग आंसर क्वेश्चन दो में से आपको कोई एक करना है, जो कि एक यूनिट टू में से आएगा, एक यूनिट सिक्स में से आएगा। आप किसी भी एक क्वेश्चन, एक यूनिट के लॉन्ग आंसर को अच्छे से, लॉन्ग आंसर मतलब देखिए ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि आप नोट्स के पीछे नहीं पढ़ेंगे, आपको पूरे पूरे चैप्टर की रीडिंग करना है। वैसे भी कोई बहुत बड़े बड़े चैप्टर से बहुत बड़ी आपकी बुक नहीं है, अभी भी आपके पास में इतने दिन बाकी है, करीब बीस दिन आपके पास एग्ज़ाम के लिए बाकी है। आप पूरी बुक की एक बार थरोली रीडिंग कीजिए तो आपको ये नोट्स के पीछे पढ़ने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी और एक एक क्वेश्चन आंसर को रटने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आप सारे ही पेपर बहुत ही अच्छे से सॉल्व कर सकते हैं। तो लॉन्ग आंसर भी आप बहुत अच्छे से कर सकते हैं। लॉन्ग आंसर आपका यूनिट सिक्स में से, यूनिट सिक्स थोड़ा सा इजी भी है, सोशल प्रॉब्लम्स इन इंडिया, तो इसमें काफ़ी कुछ आप आपके पॉइंट ऑफ व्यू भी इसमें लिख सकते हैं। यहाँ से लॉन्ग आंसर आपका आने वाला है। और पैसेज मैंने पहले ही बताया आपका क्वेश्चन सेवेंथ जो होगा वो पैसेज होगा, एक अनसीन पैसेज होगा, उसमें से दो क्वेश्चन होंगे, three three marks for each, इसमें कोई ऑप्शन नहीं होगा। फिर से मैं थोड़ा सा रिपीट कर रही हूँ कि यूनिट वन में से आपके ऑब्जेक्टिव, शॉर्ट नोट्स फ़र्क लिखिए और कंसेप्ट आएगा। मैप, ट्रू फॉल्स और अनसीन पैसेज ये आपका यूनिट फर्स्ट में से नहीं आने वाला। पर्सनल रिस्पॉन्स भी यूनिट वन और यूनिट सिक्स में से आएगा, बाकी कहीं से पर्सनल रिस्पॉन्स नहीं है। यूनिट टू में से सिर्फ आपको ऑब्जेक्टिव और डिफरेंस लिख लिया आएगा और साथ ही एक लॉन्ग आंसर, बाकी कोई भी क्वेश्चन यूनिट टू में से नहीं आने वाले। यूनिट थ्री में आपको ऑब्जेक्टिव आएगा, डिफरेंस लिखिए आएगा, कंसेप्ट आएगा और ट्रू फॉल्स आएगा। यूनिट फोर में सबसे ज़्यादा क्वेश्चन है, यहाँ पे आपका ऑब्जेक्टिव है, शॉर्ट नोट्स है, डिफरेंस लिखिए है, कंसेप्ट है और साथ ही ट्रू फॉल्स का एक क्वेश्चन है। यूनिट फाइव इंपॉर्टेंटली वेब डायग्राम के लिए, वेब डायग्राम यूनिट फाइव में से ही आने वाले, दूसरे यूनिट में से नहीं आने वाले हैं। तो यूनिट फाइव में ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन थ्री मार्क्स के लिए, शॉर्ट नोट्स, वेब डायग्राम और ट्रू फॉल्स का एक क्वेश्चन। और यूनिट सिक्स में से ऑब्जेक्टिव फोर मार्क्स के लिए डिफरेंस लिखिए एक क्वेश्चन और पर्सनल रिस्पॉन्स का एक क्वेश्चन, लॉन्ग आंसर का एक क्वेश्चन। यूनिट सिक्स में short notes, concept, map, true false, passage ये कुछ भी नहीं आने वाला है। तो होपफुली आपको अच्छे से समझ आया होगा और इसी हिसाब से आप एग्ज़ाम की तैयारी करेंगे। पेपर इसी अकॉर्डिंगली सेट किया गया है। इंशाल्लाह आप इस तरह से पढ़ेंगे तो आपको काफ़ी ही अच्छे मार्क्स मिलेंगे। All the best for your exam.